सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको बता दें कि आज से LLB, BALLB और LLM के एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो रहे हैं, जिसमें सत्रह केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें से एक केंद्र बरेली कॉलेज को भी बनाया गया है। तो बरेली कॉलेज ने एक नई व्यवस्था लागू की है, जिसके तहत जो स्टूडेंट्स आज एग्ज़ाम्स देने वाले हैं उनकी एंट्री कौन से गेट से होगी, साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स बरेली कॉलेज में स्टडी करते हैं उनकी स्टडी दूसरे गेट से होगी। और ये सभी मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन से गेट से किसकी एंट्री होगी। साथ ही साथ रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि उनकी जो एडमिशन्स है वो अभी तक हो नहीं पाए हैं और स्कॉलरशिप की डेट जो है वो ख़त्म हो चुकी है, तो वो स्कॉलरशिप के लिए आवेदन किस तरह से कर सकते हैं। तो हो सकता है कि आवेदन के लिए डेट बढ़ाई जाए और इसके लिए बहुत से छात्र मांग कर रहे हैं। तो इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विधि परीक्षा आज से, यानी कि आपकी जो भी LLB, BLLB की परीक्षाएं हैं वो आज से स्टार्ट हैं। और जिनकी LLB, BALLB या फिर LLM की परीक्षाएं हैं उन्हें विकास भवन की ओर बने गेट से ही कॉलेज में आना होगा। अगर आप आगे वाले गेट से आते हैं तो आपको एंट्री नहीं मिल पाएगी, इसलिए आपको जो विकास भवन वाले गेट से ही आना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है कि जो बरेली कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं हैं उन्हें कालीबाड़ी की ओर से आना है। कालीबाड़ी की ओर से जो गेट है आपको वहीं से आपको एंट्री दी जाएगी। कोरोना के खतरे को देखते हुए कॉलेज प्रशासन ने यह व्यवस्था बनाई है। रोहिलखंड विश्वविद्यालय बुधवार से विधि की परीक्षाएं शुरू कराने जा रहा है। इसके लिए बरेली कॉलेज को भी सेंटर बनाया गया है। कोरोना के चलते भीड़ को नियंत्रित करने के लिए कॉलेज प्रशासन ने तय किया है कि कॉलेज में पढ़ाई करने वाले सभी छात्रों को कालीबाड़ी की ओर से प्रवेश दिया जाएगा, जबकि विधि के परीक्षार्थी विकास भवन की ओर से बने गेट से दाखिले लेंगे। 16 दिसंबर से 17 सेंटरों पर करीब 11,000 परीक्षार्थियों को विधि की परीक्षा देनी है। बरेली कॉलेज को भी परीक्षा केंद्र बनाया गया है।
Chief proctor doctor Vandana Sharma ने बताया कि विधि की परीक्षा के लिए अलग व्यवस्था की गई है। परीक्षा अवधि तक कॉलेज के छात्र छात्राएँ कालीबाड़ी की ओर से कॉलेज में आएँगे और परीक्षा में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों को विकास भवन रोड की ओर बने गेट से कॉलेज में प्रवेश मिलेगा। कोरोना की वजह से अभ्यर्थियों को आधा घंटा पहले पहुँचना होगा। यह परीक्षा एक पाली में सुबह 11 से 2 बजे तक रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी स्कॉलरशिप के बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हैं दिया गया है, कई पाठ्यक्रम में प्रवेश बाकी, निकल गई छात्रवृत्ति आवेदन की अंतिम तिथि। कई महाविद्यालयों में अभी भी प्रवेश प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है और छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि निकल गई है। ऐसे में सैकड़ों छात्र छात्राएँ छात्रवृत्ति फॉर्म भरने से वंचित रह गए हैं। इसको लेकर मंगलवार को कई छात्र रोहिलखंड विश्वविद्यालय पहुँचे। यहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत से छात्र छात्राएं हैं जो छात्रवृत्ति का फॉर्म भरने से वंचित रह गए हैं, इसलिए मंगलवार को बहुत सारे स्टूडेंट्स रोहिलखंड विश्वविद्यालय पहुँचे। उन्होंने समाज कल्याण अधिकारी को पत्र देकर छात्रवृत्ति आवेदन की तिथि बढ़ाने की मांग की है। मंगलवार को छात्र नेता गजेंद्र कुर्मी के नेतृत्व में छात्र रोहिलखंड विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन पहुंचे। छात्रों ने बताया कि विश्वविद्यालय से संबद्ध तमाम महाविद्यालयों में अभी भी प्रवेश प्रक्रिया चल रही है। छात्रावास आवंटन, बैंक खाता खोलने की प्रक्रिया भी जारी है। B tech, B pharma, M C A सहित कई कक्षाओं की परीक्षा भी नहीं हुई है। ऐसे में बड़ी संख्या में छात्र छात्राएं छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सके हैं, जबकि इसकी समय सीमा निकल चुकी है। छात्रों ने समाज कल्याण अधिकारी को पत्र देकर छात्रवृत्ति के लिए समय सीमा बढ़ाने की मांग की है। यहाँ आप देख सकते हैं दिया गया है कि वेबसाइट पर कुछ दिक्कतें भी आ रही हैं, जिसमें ओटीपी नहीं आ पा रहा है। छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन करने में वेबसाइट्स भी वेबसाइट भी बाधा बन रही है। छात्रों का कहना है वेबसाइट की गड़बड़ी के चलते ओटीपी यानी कि वन टाइम पासवर्ड भी नहीं मिल रहा है, इसीलिए शासन को छात्रवृत्ति आवेदन की समय सीमा बढ़ानी चाहिए। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching my video.